ओके, ये भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारा बिजनेस सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का ये भी हमारा एक टॉपिक है। ओके, तो देखो स्टूडेंट, हम्म, Business ethics होता क्या है स्टूडेंट? हमारे बिजनेस के भी कुछ लॉफुल रूल्स होते हैं, ठीक है। Business ethics मीन हमें बिजनेस किस तरीके से चलाना चाहिए, ठीक है, किस, क्या उसके एथिक्स हैं, क्या उसके नॉर्म्स हैं, ठीक है। तो देखो इसको मैं आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पे एथिक्स is a type, ठीक है, business ethics is a type of connected morals that analyse moral standard within a business setting. Okay, the different moral issues that can emerge in a business setting and the exceptional obligation or commitment that apply to people who are occupied with a trade. Okay, mean यहाँ पर हमारा Business ethics जो है वो एक टाइप का कनेक्टेड मोराल है, ठीक है, मोराल्स है मतलब, ठीक है, जो एक हमारा एक नॉर्मल वे में जिसे कैसे कहते हैं कि नॉर्म्स जिसे कहते हैं आप, ठीक है, कि वो एथिक्स है हमारा, तो वो कनेक्टेड मोराल्स है, ठीक है, जो सही तरीके से होना चाहिए, ठीक है, moral standard within a business setting, business setting में जो होना चाहिए। ओके, अब देखो जो कि हमारे डिफरेंट मोराल्स इश्यूज होते हैं उसको हम क्या करें, बिजनेस सेटिंग में उसको इमर्ज कर सकें। And the exceptional obligation and commitment that apply to people who are occupied in a trade, और ट्रेड में जो लोग भी काम कर रहे हैं उनकी कमिटमेंट ऑब्लिगेशन को हम एक्सेप्शनल कर सकें। ओके, मीन देखो आगे, as a rule business ethics are a regulating discipline. Okay, business ethics का मीन है कि हमें डिसिप्लिन में रेगुलेट होना है। Okay, whereby specific morals measure are pushed and after that connected. उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको मेजर करेंगे, पुश्ड अप करेंगे, ठीक है, एंड कनेक्ट करेंगे। It makes explicit decisions about what is correct और रॉन्ग, ठीक है। उसके बाद हम ये देखते हैं, ठीक है, हम ये बनाते हैं डिसीजन कि क्या गलत है क्या सही है, ठीक है। In other words it makes guarantee about what should be done and what should not be done, ठीक है। हमारे Business ethics हमें ये बताता है कि आपके, आपके लिए क्या मतलब अच्छा सही होना चाहिए और क्या आपका नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए आपके बिजनेस में। तो स्टूडेंट देखो एक फिगर है हमारा जहाँ पे Business ethics के components बताए हुए हैं। ओके, देखो स्टूडेंट मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर नहीं है लेकिन मैं आपको एक एक वर्ड आपको बताऊंगी। फर्स्ट हमारा मोरालिटी होता है। ओके, Business ethics का फर्स्ट हमारा मोरालिटी होना चाहिए, सेकंड ट्रस्ट होना चाहिए Business ethics में, ठीक है। तीस थर्ड हमारा है बिहेवियर, फोर्थ है हमारा प्रिंसिपल, ठीक है, एंड फिफ्थ है हमारा रिलेशनशिप, सिक्स हमारा चॉइस एंड सेवन्थ हमारा रिलायबिलिटी। ओके, तो इस तरीके से हमारे स्टूडेंट हमारे सात इसके बिजनेस हमारे एथिक्स हैं, ठीक है, जो हमारे Business ethics को कंप्लीट करते हैं। बिजनेस में, बिजनेस में हमें ये बताते हैं कि हमारे बिजनेस के लिए क्या सही है क्या गलत है, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब बिजनेस, बिना Business Ethics के हमारा बिजनेस चलाना ये मतलब कोई लॉफुल नहीं है, ठीक है। इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है और हमारा बिजनेस लॉन्ग टर्म तक शायद ना भी चले। ओके, दोबारा से मैं आपको क्लियर कर रही हूँ, major component of Business Ethics के कौन कौन से student? Morality, trust, behaviour, principle, relationship, choice and reliability. Okay, अब मैं आपको एक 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 लाइन में क्लियर कर रही हूँ। मोरालिटी होनी चाहिए स्टूडेंट, मीन आपका एक सर्विस मोटिव काम होना चाहिए बिजनेस में, ठीक है। सिर्फ प्रॉफिट मोटिव ही नहीं होना चाहिए, दोनों होना चाहिए, प्रॉफिट मोटिव भी है, सर्विस मोटिव भी। ट्रस्ट होना चाहिए आपके Business Ethics में, ठीक है। आप जो भी बिजनेस में कर रहे हैं वो ट्रस्टफुल होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं आप बोल कुछ और रहे हैं, कर कुछ और रहे हैं, ठीक है। बिहेवियर आपका अच्छा होना चाहिए Business Ethics का, ठीक है। मेन आपके बिजनेस में आप जो भी काम कर रहे हैं वो उसका बिहेवियर जो है बहुत अच्छा होना चाहिए। प्रिंसिपल आपने आपके बिजनेस के लिए जो भी प्रिंसिपल्स, ठीक है, जो अप्लाई करने हैं वो प्रिंसिपल्स भी आपके मतलब रियल होने चाहिए और आप उसको अप्लाई करने चाहिए, ठीक है। रिलेशनशिप हमारा किसी से भी रिलेशन है हमारा, ठीक है, कस्टमर से या हमारे वर्कर से या लेबर से, किसी से भी है हमारा, तो वो हमारा अच्छा होना चाहिए रिलेशनशिप, ठीक है। चॉइस होनी चाहिए हमारे Business Ethics में भी। एंड रिलायबिलिटी मतलब कि एक तरीके मतलब रिलायबल होना बहुत ज़रूरी है आपके बिजनेस के लिए, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन मेजर components हो गए। अब देखो, while there are few exemptions, business ethically are normally less worried about the establishment of morals, ठीक है, और with defending the most fundamental moral standard and are increasingly worried about, ठीक है, handy issued and applications and particular obligation that may apply to business connection. Okay, मतलब यहाँ पर क्या है, कुछ एग्जाम्पन्स हमें आती हैं Business Ethics को जो नॉर्मली हमें लेस वेरिड करती हैं, मतलब हमें कुछ, अ, परेशान जैसे कुछ कम करती हैं, ठीक है, ताकि क्या करें हमारे मोराल्स को इस्टेब्लिश करने में, ठीक है, डिफेंडिंग करने में फंडामेंटल को, ठीक है, ये हमें मतलब कुछ प्रॉब्लम्स होती है लेकिन हमें वो Business Ethics में करना चाहिए। ओके, तो ये हमारा स्टूडेंट आज हमारा Business Ethics हमारे कंप्लीट हो गया है, ठीक है। Okay, thank you and please subscribe and like and comment. Okay, okay, एक सेकेंड।